अब हमने इस example को Demo 3.8 से save कर दिया है और हमें यहाँ पर array में slicing का concept समझना है और इस concept को समझने के लिए हमने कुछ array ऐसा बना कर तियार किया यदि हमने यहाँ पर print कर दिया X को तो इसे condition में X array का सारा data आकर display हो जाएगा यदि हमने यहाँ पर लिखा कि X of 2 तो इसे condition में index number 2 पर क्या चल रहा है 3-0 तो यहाँ पर 3-0 आकर display हो जाएगा ठीक है यदि हमने लिखा यहाँ पर print होना चाहिए X of 2 और फिर column तो इसे condition में index number 2 से लेकर last index तक का सारा value आकर display हो जाएगा मतलब कुछ चल ऐसा output आकर display होगा example को हमने run कर दिया तो यहाँ पर 3-0-4-0 कुछ यह output आकर display हो गया यदि हमने यहाँ पर लिखा print होना चाहिए X of 2,6 इसका मतलब यह होता है कि index number 2 से लेकर index number 5 तक का value तो यहाँ पर output index number 2,3,4,5 कुछ इतना आकर display होगा हमने इस example को run कर दिया कुछ यह output आकर display होगा है यदि हमने यहाँ पर लिखा print होना चाहिए X of colon 6 तो इसका मतलब यह होता है कि index number 0 से लेकर 0,1,2,3,4,5 तो index number 0 से लेकर index number 5 तक का value आकर display हो जाएगा कुछ इतना example को हमने run कर दिया और कुछ यह output आकर display हो गया है सब इध्यान से इस example को और इसके output को note करेंगे अब हमने इस example को demo 3.9 से save कर दिया है और यहाँ पर हमने कुछ ऐसा किया की 8,2 इससे condition में हमारे example का complete output क्या आएगा आप सभी को comment में लिखकर बताना है सब इध्यान से program को note करेंगे अब हमने इस example को demo 4.0 से save कर दिया है और हमने आपर लिखा की x और यहाँ पर लिखा हमने कुछ ऐसा दोनो ही condition में complete array आकर display हो जाएगा और यहाँ पर यह output आएगा यहाँ पर भी यह output आकर display होगा example को हमने यहाँ पर run कर दिया और output आकर कुछ यह display हो गया है यदि हमने यहाँ पर लिखा कि print होना चाहिए x of minus 2 तो इससे condition में यह minus 1 होता है और यह क्या होता है minus 2 तो minus 2 पर कितना चल रहा है 8-0 इसलिए यहाँ पर 8-0 output आकर display हो जाएगा example को हमने run कर दिया यहाँ पर 8-0 output आकर display हो गया है यदि हमने यहाँ पर लिखा print होना चाहिए minus 3 colon तो minus 1, minus 2, minus 3 minus 3 से लेकर end तक इसलिए यहाँ पर output यह आकर display हो जाएगा example को हमने run कर दिया तो कुछ यह output आकर display हो गया सभी ध्यान से इस program को और इसके output को note करेंगे अब हमने इस example को demo 4 one से save कर दिया है और हमने कुछ यहाँ पर ऐसा लिखा कि minus 6 यहाँ पर लिख दिया minus 2 और फिर हमने यहाँ पर लिखा minus 6 कुछ ऐसा तो इससे condition में हमारे example का output क्या आएगा सभी को comment में लिखकर बताना है सभी ध्यान से example को note करेंगे यहाँ पर लिखकर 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 ल